जय महाकाल। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। 10 जून निर्जला एकादशी महाशुभ योग। निर्जला एकादशी के दिन बहुत बड़ा योग बन रहा है और इस दिन कई राशियों की मनोकामना पूरी होगी। निर्जला एकादशी के दिन इतना शुभ सहयोग बन रहा है कि आप मनोकामना अपनी इच्छा बोल करके भगवान के सामने जो उपाय करेंगे, आपकी जल्दी से जल्दी मनोकामना पूरी हो जाएगी। साल में कुछ ऐसे योग आते हैं जो बेहद ही शुभ होते हैं। अगर उन योगों में आप पूजा करते हैं, उपासना करते हैं भगवान की, तो आपकी मनोकामना जरूर पूरी होती है। निर्जला एकादशी साल की बड़ी एकादशी है। इस बार निर्जला एकादशी और Ganga dussehra दोनों पर बहुत ही अच्छे योग बन रहे हैं। इस दिन भगवान शिव की पूजा करने से, भगवान शिव का गंगा जल से अभिषेक करने से मनोकामना पूरी हो जाती है। इस दिन आपको क्या करना है, एक लोटे में गंगा जल डालना है, उसमें काले तिल डालने हैं, साथ थोड़ी सी भस्म उसमें डालनी है और साथ ही आपको उस जल के अंदर ही थोड़ा सा शहद डालना है। अब इस जल से आपको भगवान शिव का अभिषेक करना है। उसके बाद में पांच बेलपत्र या सात बेलपत्र ओम नमः शिवाय लिख करके शिवलिंग पर आपको अर्पण करने हैं। उसके बाद में आप वहीं बैठ करके ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करेंगे और एक भोजपत्र के टुकड़े पर अपनी मनोकामना लिख करके भगवान के चरणों में अरदास लगा देंगे। उस भोजपत्र के टुकड़े के चार बार फोल्ड करके उस पर आप मोली लपेटेंगे और उसे जो है आप भगवान के चरणों में रख देंगे। दोस्तों, यह इतना अच्छा उपाय आपकी मनोकामना पूरी होगी। यही उपाय आपको भगवान कृष्ण के सामने करना है। भगवान कृष्ण का पंचामृत से अभिषेक करना है। उसके बाद में तुलसी पत्र और पंचामृत भगवान के सामने अर्पण करना है। फल भगवान के सामने अर्पण करने हैं। फिर आप भगवान के सामने दीपक जला करके भगवान के मंत्रों का जाप करेंगे। भगवान के मंत्रों का जाप करना है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, और संतान गोपाल मंत्र का जाप करना है। आपकी मनोकामना पूरी होगी। भगवान के सामने आप केले का फल और तुलसी पत्र जरूर अर्पण करेंगे और इसको प्रसाद के रूप में पति पत्नी को खाना भी है। जो आप चाहोगे वह मनोकामना पूरी होगी। इस दिन पितरों की फोटो के सामने भी आपको दीपक जलाना है। mesh Rashi, Mithun Rashi, kark rashi, singh rashi, तुला राशि, वृश्चिक राशि, साथ ही धनु राशि, कुंभ राशि, ये राशियां इस दिन बेहद ही भाग्यशाली हैं। इन राशियों का योग सबसे ज्यादा बेहतर रहने वाला है। जो भी आप उपाय करेंगे, सभी राशि वाले इस उपाय को करें, आपकी मनोकामना पूरी होगी। दान पुण्य करें, गौ माता की पूजा करें। बड़ी एकादशी है, बहुत बड़ा योग है। ओम नमः शिवाय।